2ल् ninety two यह इंसर्ट फंक्सन में जैसे कि अपन काम करते हैं, यहां पे बताया था मैने कि यहां पर आप सर्च कर सकते हो मिटा करकी कोई यहां पर मै ने मिटाया और यहां पर मैंने संपंक्सन सर्च किया उसलिए बता रहा हूं कि Committee मनों को पहले से कुछ मालूम भी है कि यह जोड़ने का काम करता है तो यहां पर यह सम आ गया जैसे अपन go करेंगे यह सम आ गया ठीक है यह सम function लिया अफन ने इसका ओके किया यहां से हमने range select की है यहां से यहां तक range select की और okay किया तो इस चीजों का total दिखा दिया इस ठीक है दूसरा हम function लेते हैं इसी में insert function पर click करके यहां से लेते हैं दूसरे में हम लेते हैं यहां पर max, max number लेते हैं और click करते हैं यहां पर जो भी range आप select करोगे उसमें वो सबसे बड़ा number आपको दिखाएगा यहां मैंने total तक का ले दिया ठीक है तो यह सबसे बड़ा total का दिखा रहा है कि 70 अंग सबसे बड़ा है इसमें ठीक है इसके बाद next इस पर result में देखता हूं कोई और लाता हूं फिर से मैंने इस पर insert function पर click किया और अब मैं यहां पे का जिक है सबतो अपर एक में लिखा हुआ है यहां मैंने अपर केस ले लिए ठीक है अपर केस कैप्टाल में लाएगा यह हो जो भी मैं सिलेट्क करों गया तो मैं इसमाल वाले को सिलेट्क करता है lower जो क्या करेगा capital को small में change कर देगा और upper case जो है हो क्या करेगा small character को capital lateral में change कर देगा max क्या करेगा सबसे बड़ी value दिखा देगा sum क्या करेगा total लिका लेगा ठीक है सबकर total करके बताएगा नाम date time के लिए होता है ठीक है रिटन, यह date function सर्फ date के लिए होता है, format दोगे तो इसके हिसाब से ही कर देगा, count क्या करेगा, total value count करके बताएगा, जैसे कि आप देखो हम count कर रहे हैं, ok करते हैं, और यहां से हम यह count करते हैं, कि यह कित्ते हैं total, sale, ठीक है, इसके बाद ok करते हैं, यह 10 है total, आप गि sale count कर लेता, कित्ते खाने हैं, कित्ते sale हैं, ठीक है, उसके बाद इसमें और भी function है, बहुत सारे, आप देख सकते हो, if function भी है, hyperlink भी है, यह आँगे बताएंगे, यह हमने insert function का भी आपको बताया, इसमें बेसिक तोर पर यह जो काम करते हैं, वो हमने बता दिया आपको, इ इसको थोड़ा से चला के देखते हैं, अब यह हाँ पर हम result लाएंगे, ठीक है, sum function पर हमने click किया, सबसे पहले यहां sum किया, किसका किसका आपको जोड़ चाहिए, आप select कर लो, याद रहे कि अंक होना चाहिए, अगर मालो मैं A भी select कर लूँगा, तो error आजाएगी, ठीक है यह अंक नहीं है, ठीक है, यहाँ पर अंको को ही select करना है, अब मालो यह total को नहीं लेना चाहिए, लेकिन अगर मालो ले भी लेते हो, तो यह इसको भी जोड़ देगा, ठीक है, क्योंकि अल्रेडी इसका total इसने कर चुका है, लेकिन फिर भी अपन समझने के लिए कर रहे है कि समझन काम कैसे करता है, यह हमने total किया, यह सब का जोड़ कर दिया, यहाँ से, आप देखना चाहते हो कि कौन कौन सी cell का जोड़ किया है इसने, तो उस cell पर रखके app2 करोगे, तो यह आपको दिखा देगा कि इन इन cell को इसने जोड़ा है, ठीक है, अब दूसरा यहाँ प चोटा नमबर निकाल देगा, ठीक है, और more function में क्लिक करोगे, तो और बहुत सारे function जो कि उसमें अपने देखा था, उस तरह की window आजाएगी, और इसमें आपको बहुत सारे function मिल जाएंगे, जो आप इसमें search करना चाहते हो, माल लो सामने नहीं भी दिख रहा है आपको, तो आप इसमें search कर सकते हो, यहां पर इसको मिटा के, जो भी function आप search करना चाहते हो, यहां लिखो और go करोगे, तो आपको नीचे list में देख जाएगा, फिर list में किसी भी तरह से, इस तरह से select कर लो, और नीचे देखो condition भी बताती है, जैसी average आप select कर रहा हो तो minimum 2 values लेना पड़ेगा, ठीक है average निकालने के लिए, तो इस तरह से पूरा description भी देता है कि क्या-क्या जरूरी है इस formula में, ठीक है, तो average निकालने के लिए मैंने click किया, और आपको range select करनी है, कि यहां से हमने range select कर ली और enter कर दिया, या ok कर दिया यहां से, तो यहां पर आपनको result मिल ग करते हो, ठीक है, recently use में वह function आता है, जो अभी हाल ही में इस्तिमाल किये गए है, जैसे अपन वर्ड में कोई file बनाते रहे ने, तो वापस दूसरे दिन open करते रहे, तो पूरी file के लिए इस्ट आती रही, कौन-कौन सी, तो जैसे जो अभी हाल ही में आपने इस्तिमाल किये होंगे function या files, तो वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे, जैसे अभी हाल में अपने average चलाया, count चलाया, per case चलाया, max चलाया, sum चलाया, lower चलाया, now चलाया, date चलाया थी, date पूरी नहीं चलाया थी, back कर दिया था, तो इस तरीके से यह पूरी list दिख रही है, जो यूज नही हाली में इस्तिमाल किये गए, वो यहाँ पर दिख जाएंगे आपको, तो यहाँ से जैसे बार-बार कोई function आप इस्तिमाल कर रहा हो तो यहाँ से access कर सकते हो, financial में आप कुछ advanced formula आपको मिल जाते हैं यहाँ पर, यह हम आगे बताएंगे आपको करके, जो हमने equation दी है, type करन के लिए उसमें यह सब चीजों का use है,